A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं। आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी lecture का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है FORE School of Management के द्वारा, जो कि Qutub industrial area New Delhi से है। Recruitment notification for non teaching post, non teaching post के लिए है। तो चलिए देखते हैं कौन किस किस मतलब पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है और बाकी इनके बारे में आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पोजीशन और यहाँ पे दूसरे यहाँ पे है डिज़ायर जो डोमेन डोमिनेंट नॉलेज है या स्किल है, डोमेन नॉलेज या स्किल आपको कौन कौन सी चीज़ें की आनी चाहिए। तो वेरियस पोजीशन है, आप इनमें से किसी के लिए भी फिल कर सकते हैं, बट क्योंकि हम Library के लिए रिलेटेड यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं तो एट नंबर पे देखिए लाइब्रेरियन की वैकेंसी निकली हुई है। एफिशिएंट मैनेजिंग द Library जो रिक्वायरमेंट होता है इसका आपके पास नॉलेज होना चाहिए। Candidates applying for the post of assistant, अच्छा लाइब्रेरियन के लिए यहाँ पे देखिए, अगर आप इसके लिए मतलब अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास interested candidates are advise to send their CV, CV आपको भेजना है by mentioning both in the CV and email में। The post applied for the subject line जो है लेटेस्ट बाय 18 अप्रैल 2022 से पहले पहले आपको भेज देना है। The institute solely reserve the right not to fill any advertisement position without assigning any reason. तो यहाँ पे देखिए बेसिकली जो है ये लाइब्रेरी की वैकेंसी निकली हुई है और आपको ईमेल के द्वारा आपको भेजना है सीवी वगैरह जो भी है आपको, और अठारह बाईस दो हज़ार बाईस से पहले पहले आपको भेज देना है। तो ये था पूरा, और इसके अलावा और कोई यहाँ पे डिटेल तो मेंशन है नहीं। बाकी आप इनके वेबसाइट पे विजिट करें, वहाँ पे अगर कुछ अलग सा डिटेल, हालांकि हमने देखा कुछ तो मिला नहीं, बट हाँ आप एक बार अप्लाई ज़रूर करें क्योंकि कोई फ़ीस तो लग नहीं रहा। अगर आपको हो गया तो अच्छी बात है। और यहाँ पे ये भी नहीं मेंशन है कि कितने पोस्ट हैं, तो ये भी थोड़ा मतलब कन्फ्यूज़न में ही है। तो अप्लाई कर दें एक बार, जो भी होगा आप लोग को पता ही है लाइब्रेरी की वैकेंसी के लिए क्या क्या और जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है, इतने नंबर हम पोस्ट के बता चुके हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट lecture में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।